दिनांक 18 जुलाई 2024 को थाना सराय नायत पर एक लूट का अभियोग पंजिक्रित किया गया था जिसकी संख्या 189 बटा 24 है इस अभियोग का सफल अनावरन हुआ है जिसमें छे अभियोगतों की गिरफतारी हुई है जिनका नाम चैला बाबू, मंजसरोच, शुमम मिश्रा, संदीप पतिल, विजय कुमार और सुनिल कुमार है इन में से अभियोगतों के विरुद में पूर में भी लूट और हत्या जैसे अभियोग जो है वो पूर में पंजिक्रित है इस अभियोग में प्रयुक्त तीन वाहन बरामद किये गए हैं जिसमें दो मोटर साइकल हैं और एक चार पैया वाहन हैं 77-61 तमंचा और कुछ कार्तूस बरामद हुए हैं और इसमें Near 5,400 रुपे हैं 77-2 किलो 500 अ उरा वी jest में किस तरह से इनों थे राष्टा रोप ग़र्ण जूर्ख से कम्मार听 लूट की थी और कालो शांट एता है इसमें जो है जो पूरी एक लाग पांच हजार चाड़ सो रुपए रिकवर हुए हैं साथ इसाथ दो किलो पांच सो ग्राम सफेद धातू और तक्रीबन छे ग्राम पीली धातू इसमें बरामद हुए है इसमें किस तरह से इन्होंने रास्ता रोग कर जोलर से लूट की थी इसमें जो है जो पूरी प्लानिंग किया है वो विजय कुमार उर्फ हबबा है जो थाना फाफा माउ का रहने वाला है इसी के द्वारा पूरी प्लानिंग की गई और जो व्यापारी थे उनके रेकी की गई और वहाँ पे जब वो अपनी दुकान बंद करके अठारा तारिक को शाम को लबग 8 बजे निकले थे तो ये वैगनार गाड़ी से उनका रास्ता रोका गया और पीछे से मोटरसाइकल पे तीन अभ्योगत जो सवार थे जिनको गिरफतार कर लिया गया है उनके द्वारा बैग चीन कर और कट्टे से फायर करने की सूशना ज इन सभी अभ्यक्तों के विरुद में हम लोग कैंक्स्टर वहांने कठोर विदिक कारवाई जो अमल में लाइंगे तो इस टीम को परिवाद है यह बहुत अच्छा गुडवक हुआ है इसमें जो हमारी टीम है जिसने अच्छा कारे किया है इसको दस अजार नकद राशी से प्रिस्खित किया जाएगा